डियर स्टूडेंट्स, आज के AutoCAD Tutorial सेशन में हम देखेंगे कि ऑटोकैड के अंदर हम टेक्स्ट को कैसे यूज करते हैं और सिंगल लाइन टेक्स्ट और मल्टी लाइन टेक्स्ट क्या होते हैं। इसके लास्ट वीडियो में जो हम डायमेंशन वर्क देख चुके हैं कि ऑटोकैड में डायमेंशंस कैसे वर्क किया जाता है। तो आज हम स्टार्ट करते हैं। तो जो टेक्स्ट जो है टूल आपको मिल जाएगा अनोटेशन में, ठीक है, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं अनोटेशन, यहाँ से आप टेक्स्ट को यूज कर सकते हैं और सिमिलरली ड्रॉप डाउन लिस्ट से आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर टेक्स्ट की सेटिंग भी कर सकते हैं, जिसे हम बोलते हैं टेक्स्ट स्टाइल, ठीक है। तो ये दोनों ही चीजें आज हम देखते हैं कि टेक्स्ट कैसे वर्क करता है। तो फर्स्ट हम स्टार्ट करते हैं कि डायरेक्टली अगर आप यहाँ पर इस टूल के ऊपर क्लिक करेंगे, फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ क्लिक करता हूँ, ठीक है, तो आपकी ये एम टेक्स्ट कमांड जो है वो एक्टिव हो गई है, जिसको हम बोलते हैं मल्टी लाइन। अगर आप देखेंगे डायरेक्ट एक्टिव करेंगे तो मल्टी लाइन टेक्स्ट आपका क्या हो जाएगा, एक्टिव हो जाएगा। अब आपको जहां भी टेक्स्ट प्रोवाइड करना है, फॉर एग्जांपल मुझे इस पर्टिकुलर रीजन के अंदर टेक्स्ट देना है, तो मैंने इसको यहाँ पर क्या करा, मैं यहाँ पर एक एरिया दूंगा जिस एरिया के अंदर टेक्स्ट आना है। तो फॉर एग्जांपल ये एरिया मैंने ये सेलेक्ट करा, ठीक है, और यहाँ पर मैंने इसे क्लिक करा, तो आपके पास जो है वो पूरा का पूरा ऊपर आप देखेंगे तो यहाँ पर टेक्स्ट एडिटर ऊपर ओपन हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि ऊपर जो है आपके पास क्या है, टेक्स्ट एडिटर ऑप्शन जो है वो ऊपर आ जाता है। इसमें काफी ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। तो मैं कोई भी टेक्स्ट यहाँ पर टाइप करता हूँ, फॉर एग्जाम्पल मुझे यहाँ पर टाइप करना है किचन, ठीक है, किचन मैंने ये टाइप करा, किचन, ठीक है। अब मल्टी लाइन का मीनिंग क्या होता है कि मुझे यहाँ से एंटर करके सेकंड लाइन में जाना है, तो जैसे मैं एंटर करता हूँ मैं सेकंड लाइन में पहुंच जाऊंगा और सेकंड लाइन के अंदर मुझे यहाँ पर इसका साइज देना है, ठीक है। साइज फॉर एग्जांपल इसका एट बाय है, ठीक है, एट फीट कॉमा जीरो इंचेस। यहाँ पर हम बाय का साइन यूज करने के लिए क्या यूज करते हैं, एक्स, ठीक है, बाय, ठीक है। सिमिलरली हम यहाँ पर इसको कर सकते हैं सिक्स फीट जीरो इंचेस, ठीक है, क्लियर है। तो यहाँ पर देखिए, और दूसरी चीज आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी, भी आप एंटर करेंगे, ठीक है, तो ये नेक्स्ट लाइन में क्या हो जाएगा, चला जाएगा। तो अब अगर आप यहाँ पर कोई भी सेटिंग नहीं करते हैं, ठीक है, और इसको बाहर कहीं पर भी क्लिक करते हैं तो यहाँ देखिए टेक्स्ट तो आ गया है आपका। अगर आप इसे जूम करेंगे तो यहाँ पर टेक्स्ट आपको दिख जाएगा, बट ये टेक्स्ट जो है ना ही अप्रोप्रिएट साइज में है, ठीक है, और ना ही आपको विजिबल है। तो इसके लिए क्या करना पड़ता है, हमें टेक्स्ट को सेटिंग करना पड़ती है।
ठीक है, तो आप चाहे तो हर बार इसे सेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे देखिए मैं यहाँ पर इसको क्या करता हूँ, यहाँ हम गए और ऊपर आप जो टेक्स्ट एडिटर देख रहे हैं ऊपर की तरफ, देखिए यहाँ पर टेक्स्ट एडिटर है। अब इस टेक्स्ट एडिटर में हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए आपको साइज दिख रहा है एनोटेटिव का, यहाँ पर इसमें साइज में हम इसे टाइप कर देंगे। फॉर एग्जांपल मुझे इसका साइज जो है अभी 0.2 शो हो रहा है, मैं इसको 5 कर देता हूँ। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर 5 तो आ गया है, लेकिन ये काफी हमने इसे कर दिया। हम इसे क्लोज करते हैं और यहाँ पर देखते हैं तो देखिए 5 यहाँ पर साइज इसने क्या कर दिया, इसे साइज दे दिया गया। ठीक है, तो आप इस तरीके से क्या कर सकते हैं, या तो सेटिंग कर सकते हैं, हर बार आपको सेटिंग करना है कि आपको डायमेंशन ही करना है, या फिर हम क्या करेंगे टेक्स्ट स्टाइल मैनेजर जो होता है उसे ओपन करेंगे। ठीक है, और वहाँ से हम सिंगल टाइम में प्रोफाइल बना लेंगे ताकि हम जितनी बार भी काम करें हमारा टेक्स्ट ऑटोमेटिक हमारा ऐसे आता चला जाए। या इस टेक्स्ट को आप कॉपी भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपने इसको सेलेक्ट करा, आप इसे क्या करेंगे कॉपी, कॉपी कमांड यूज करके आप इसे कहीं और भी ले जा सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पर आप इसे एडिट कर सकते हैं वापस। ठीक है, जो भी आपको इसको साइज रखना है, फॉर एग्जांपल टॉयलेट है, ठीक है, तो आप यहाँ पर भी इसे क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपका टेक्स्ट काम करता है। तो हम देखते हैं कि टेक्स्ट स्टाइल मैनेजर से हम कैसे सेट करते हैं। तो इसके लिए शॉर्टकट जो है वो एस टी है। एस टी अगर आप ओपन करेंगे, ठीक है, तो टेक्स्ट स्टाइल जो है जो मैनेजर है वो आपको ओपन हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे होंगे। ठीक है, ये आपकी स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होगा, इसे हम बोलते हैं टेक्स्ट स्टाइल मैनेजर। ठीक है, आप यहाँ पर जैसे आप देख रहे होंगे स्टाइल्स, तो आप यहाँ पर मल्टीपल स्टाइल्स भी जो है वो सेट कर सकते हैं पहले, उसके बाद आप उन पर वर्क कर सकते हैं। ठीक है, जैसे हम डायमेंशन में मल्टीपल प्रोफाइल बनाकर काम कर सकते हैं, यहाँ पर भी आप मल्टीपल स्टाइल बनाकर उनके साथ काम कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए अभी अनोटेटिव में और स्टैंडर्ड जो है दोनों आपके पास है, अनोटेटिव स्टैंडर्ड। ठीक है, अब उसमें क्या करते हैं, हम इसमें न्यू बनाते हैं। ठीक है, हमने इसको नाम दिया, क्या बोलते हैं कि मैन हेडिंग। ठीक है, मैन हेडिंग मैंने इसको नाम दिया है। ठीक, अब यहाँ पर देखिए आपके पास मैन हेडिंग करके यहाँ पर आ गया है। अब इस मैन हेडिंग में हम क्या करते हैं, चेंज कर लेते हैं हमारी प्रोफाइल। हम जैसे क्या करना है इसको, हमें सबसे पहले हम इसको फॉन्ट जो है फॉन्ट, सो मैं यहाँ पर सिलेक्ट करता हूँ कैलिब्री, तो उसके लिए मैं सी ए कैलिब्री पे जाता हूँ, वहाँ मैंने इसे सिलेक्ट करा। इसके बाद हम फॉन्ट स्टाइल में इसे कैसा रखेंगे, बोल्ड रखना चाहते हैं तो हमने इसे बोल्ड सेट करा। ठीक है, अब टेक्स्ट जो है, टेक्स्ट का साइज जो है मैं यहाँ पर रखना चाहता हूँ 7। ठीक है, तो मैंने यहाँ पर टेक्स्ट हाइट में करा 7। ठीक है, और यहाँ पर मैंने इसे कर दिया अप्लाई। ठीक है, अब यहाँ पर ये सारी चीजें अप्लाई हो गई आपकी मैन हेडिंग। इसी तरीके से हम सिमिलरली क्या कर लेते हैं, एक और बना लेते हैं।
न्यू, इसका नाम रखते हैं हम सेकेंडरी हेडिंग, ठीक है। सेकेंडरी करके मैंने इसे कर लिया यहाँ पर दूसरा, और यहाँ पर देखिए सेकेंडरी पे जाके मैं इसे क्या करता हूँ, इसको मैं सिमिलरली हम यहाँ पर साइड करते हैं, इसमें हमारा सेकेंडरी में भी इसको हम कर देते हैं टाइम्स न्यू रोमन। तो टाइम्स न्यू रोमन पे मैंने इसे सिलेक्ट करा, ठीक है, और टाइम्स न्यू रोमन के बाद मैं इसे रखता हूँ इटैलिक, ठीक है, और इटैलिक में हम इसे देखते हैं पेपर साइज जो है हम इसको कम कर देते हैं, इसका रखते हैं हम 5, ठीक है, और इसको अप्लाई कर देते हैं। अब इनमें से जिसको भी आपको फर्स्ट एक्टिव करना है उसको हम क्या करेंगे, मेन हेडिंग को सिलेक्ट करें और उसे सेट करंट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए करंट टेक्स्ट स्टाइल जो आने लगा, मेन हेडिंग आने लगा, क्लियर। तो इसको हम क्लोज करते हैं और वापस आते हैं हमारी ड्राइंग के ऊपर। ये अब ड्राइंग के ऊपर जब भी, भी आप डायरेक्ट कोई भी टेक्स्ट लेंगे तो वहां पर आपको क्या करना पड़ेगा, कोई सेलेक्ट करने की जरूरत नहीं है, आप टी से इंटर करिए, ठीक है। देखिए हमने टी इंटर करा, यहाँ पर, अ, स्केलिंग आ रही है, हमने इसको ओके कर दिया, ठीक है। अब जहां पर भी हमें टेक्स्ट देना है हमने सिर्फ वहां पर सेलेक्ट करा, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर टेक्स्ट देना है, इसको हमने लिखा रूम, ठीक है, और इसको हमने साइज दे दिया 12 फीट 0 इंचेस बाय 10 फीट 0 इंचेस, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, अब देखिए आपको यहाँ पर उसके साइज को एडजस्ट करने की कोई वो नहीं है जरूरत, क्योंकि एक बार आप इसे क्या कर सकते हैं, चुके सेट कर चुके। इसके अलावा कोई और आपको सेटिंग चाहिए तो आप उनको कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने इसको सभी को पूरे टेक्स्ट को पहले सेलेक्ट करेंगे हम, और यहाँ हम ऊपर जाएंगे कुछ एडिशनल सेटिंग्स के लिए। एडिशनल सेटिंग्स में हम क्या देखेंगे, फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पर एडिशनल सेटिंग के लिए मैं आपको देखिए बताता हूँ। देखिए यहाँ पर एडिशनल सेटिंग में आप क्या-क्या कर सकते हैं वो देख लीजिए आप यहाँ से, ठीक है। तो अभी देखिए मेन क्या है, एनोटेटिव में आपकी मेन आपको सिलेक्टेड है यहाँ पर, ठीक है। यहाँ से आप बोल्ड, इटैलिक जो सारे ऑप्शन वहां पर थे वो एक्स्ट्रा ऑप्शन यहाँ पर आपके पास अवेलेबल है। आप केस भी सेट कर सकते हैं, फॉर एग्जांपल आपको ये अपर केस में चाहिए या लोअर केस में चाहिए पूरा टेक्स्ट, वो भी आप यहाँ से सेट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैच ऑप्शन भी होता है, मैच टेक्स्ट प्रॉपर्टी, वो जो हमने मैच प्रॉपर्टी पढ़ा है वही उससे रिलेटेड है, ठीक है। फॉर्मेटिंग में यहाँ पर आपको और कंपोनेंट मिल जाएगा ड्रॉप डाउन लिस्ट के अंदर। यहाँ पर आप इसको कलर कर सकते हैं, कलर आपको देना है जो भी आप टेक्स्ट कलर सेलेक्ट करेंगे। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर ये कलर ले लेता हूँ, ठीक है। जस्टिफिकेशन आप सेट कर लीजिएगा, फॉर फॉर एग्जांपल आपको सेंटर में चाहिए तो मिडिल सेंटर हम रख लेते हैं इसे। हम्म।
नहीं, तो ये सारे ऑप्शन यहाँ पर आपके पास अवेलेबल है, लाइन स्पेसिंग, ठीक है, ये सब आप यहाँ पर बुलेटिंग नंबर आपको चाहिए तो जो आपके वर्ड के जो ऑप्शन होते हैं वो सारे यहाँ पर आपके पास अवेलेबल है, ठीक है, तो आप यहाँ से वो सारे ऑप्शन ले सकते हैं, ठीक है। तो देखिए हमने यहाँ पर ये ऑप्शन लिया और यहाँ पर देखिए ये टेक्स्ट आपका सेट हो गया है, ठीक है। अब सिमिलरली अगर आपको मैच प्रॉपर्टी अप्लाई करना है तो देखिए हम कैसे क्या करेंगे, मैच यानी ए में आपने एंटर करा, मैच प्रॉपर्टी, हमने टेक्स्ट को सिलेक्ट करा, ठीक है, और दूसरे टेक्स्ट पर लेकर गए, तो देखिए यहाँ पर मैच प्रॉपर्टी क्या हो रहा है, टेक्स्ट के रिस्पेक्ट में वर्क नहीं कर रहा है, ठीक है। हमने इसको पूरा भी सिलेक्ट कर लिया तो भी, क्योंकि इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर जैसे हम देखते हैं सिमिलरली, देखिए यहाँ पर हम इस पर आए टेक्स्ट पर, इस पर हम मैच प्रॉपर्टी पर आए और किसी और टेक्स्ट को हम जब सिलेक्ट करेंगे तो आपके क्या हो जाएगा, प्रॉपर्टी मैच हो जाएगी। ठीक, इसी तरीके से हम क्या करते हैं, हमारे टेक्स्ट स्टाइल से हमें कोई टेक्स्ट लिखना है तो देखिए हमने फिर से वापस क्या करा, टी इंटर करा, ठीक है। अब हमें सेकेंडरी टेक्स्ट यूज करना है, ठीक है, तो हमने फर्स्ट इसको क्या करा, ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करा, ठीक, और यहाँ पर हम इसको क्या करते हैं, स्टाइल को चेंज कर देते हैं। तो हमने सेकेंडरी सेलेक्ट करना है, हमने सेकेंडरी सेलेक्ट करा, सेकेंडरी सेलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पर टाइप करते हैं और यहाँ हम लिखते हैं सेवन फीट वाइड पैसेज, ठीक। तो देखिए यहाँ पर टेक्स्ट आपका ऑलरेडी क्या हो गया है, ये चेंज हो गया है, ठीक है। तो इस तरीके से जब आपको मल्टीपल टेक्स्ट यूज करना हो और आपको हर बार सेटिंग्स नहीं करना हो तो आप यहाँ से क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। तो ये जो है टेक्स्ट का यूज करने का सही वे है कि आपकी ड्राइंग में कितने तरह के टेक्स्ट यूज होंगे और आप उनको कैसे यूज करना चाहते हैं, ये सारे ऑप्शन आपको यहाँ पर टेक्स्ट में मिल जाएँगे। अगर इससे रिलेटेड आपके कोई भी डाउट्स हो, कोई क्वेश्चंस हो तो आप मुझसे ज़रूर डिस्कस करिएगा। हाँ, एक और चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, इसमें भी आप फाइंड एंड रिप्लेस यूज कर सकते हैं। जैसे हम टेक्स्ट, टेक्स्ट एडिट पर जाएँगे, आप टेक्स्ट एडिट ये भी आप यूज कर सकते हैं, टी और किसी भी टेक्स्ट को सिलेक्ट करिए, ठीक है, तो ये जो आपका टेक्स्ट एडिटर है जो आपका पूरा का पूरा ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर जो है आपको एक ऑप्शन मैं बताना चाहूंगा सिंबल्स वगैरह के रिलेटेड, ठीक है। सिंबल्स आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा। कोई भी आपको अपने, अ, ड्राइंग के अंदर कोई भी सिंबल अगर ऐड करना हो, फॉर एग्जांपल आपको डायमीटर का साइन येस करना हो, ठीक है, तो आप उसे यूज कर सकते हैं। तो मुझे यहाँ पर ऐसे कोई साइन चाहिए, ठीक है, डायमीटर जो जनरली आपके में होता नहीं है, जिसे हम बोलते हैं फाई, ठीक है, तो फाई का साइन, ठीक है, तो यहाँ से आप इसको क्या कर सकते हैं, इंसर्ट कर सकते हो। तो देखिए आपकी ड्राइंग के अंदर ये फाई का साइन आ गया है, ठीक है। अगर डायरेक्टली आपको कहीं पर फाई का साइन चाहिए तो उसके लिए भी मैं बता देता हूँ, शॉर्टकट है आपका double percentage and C, double percentage and C, तो देखिए फाई का साइन हो जाता है। तो ये सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, सिंबल्स में जाएंगे आप तो ये सब आपको दिए हुए हैं।
ठीक है, और यहाँ से आप अदर्स में जाएँगे तो आपको ये पूरे के पूरे जो है यहाँ पर मिल जाएँगे, कैरेक्टर मैप जो करके आपको मिल जाएगा। और यहाँ पर आप पूरे जो है जितने भी आपको साइंस वगैरह चाहिए ये सब यहाँ पर मिल जाएँगे, आप यहाँ से इन्हें यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो टेक्स्ट में ये ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल है। ठीक है, तो मल्टी लाइन और सिंगल लाइन टेक्स्ट में आपको बताना चाह रहा था, तो वो भी आप समझ लीजिए क्या होता है मल्टी लाइन टेक्स्ट और single line text. For example मैं अगर मल्टी लाइन टेक्स्ट यूज करता हूँ, ठीक है, और मल्टी लाइन टेक्स्ट में मैं कुछ टाइप करता हूँ, ठीक है, और देखिए इंटर करके सिमिलरली सेकंड लाइन में भी एंटर करता हूँ, थर्ड लाइन में एंटर करता हूँ, ठीक है, और इसको क्लोज करते हैं अगर हम, ठीक है, तो ये मल्टी लाइन टेक्स्ट हो गया। सिमिलरली सिंगल लाइन टेक्स्ट के लिए क्या होता है, आपका दूसरा ऑप्शन है, देखिए सिंगल लाइन टेक्स्ट। तो जब आप सिंगल लाइन टेक्स्ट करते हैं, ठीक है, तो आपको डायरेक्शन बताना पड़ता है। फॉर एग्जांपल, ठीक है, रोटेशन एंगल, जैसे फॉर एग्जांपल मुझे इस डायरेक्शन में चाहिए टेक्स्ट, ठीक है, तो मैं एक और जगह से इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, पहले सेलेक्ट करा और मुझे इस डायरेक्शन में टेक्स्ट चाहिए, मैं ऑर्थो ऑन करता हूँ, इस डायरेक्शन में टेक्स्ट चाहिए, तो मैं टेक्स्ट यहाँ पर टाइप करता हूँ अपवर्ड, ठीक है, ठीक, क्लियर है यहाँ पर, और हम इसको बाहर आके क्लिक करते हैं, ठीक, तो देखिए इंटर करा हमने, तो ये देखिए याद रखिएगा कि जो आपका मल्टी लाइन टेक्स्ट होगा वो किससे होगा, आपको यानी क्लोज एडिटर से करना पड़ेगा, और यहाँ पर जो आपका सिंगल लाइन टेक्स्ट होगा ये आपको इंटर से एंड होगा। तो ये देखिए यहाँ पर जिस डायरेक्शन में आप दोगे उस डायरेक्शन में, लेकिन इसकी एक खासियत है, फॉर एग्जांपल हम इसको वापस एक्टिव करते हैं, ठीक है, हमने एक्टिव करा और इसके बाद देखिए इस डायरेक्शन में लगते हैं और हम यहाँ पर कुछ टाइप करना चाहते हैं, ठीक है, अब हम एंटर करते हैं, दूसरी जगह भी टाइप करते हैं, ठीक है, तो देखिए ये ऑप्शन हमने एंटर करा, तो यहाँ पर देखिए ये ऑप्शंस जो हैं ये सारे के सारे आपके क्या है, ये इंडिविजुअल हैं, ठीक है, यहाँ पर देखिए ये सब एक है, ठीक है, यहाँ आपको दिख रहा होगा ये सब एक ही ऑब्जेक्ट है और यहाँ पर ये सब इंडिविजुअल ऑब्जेक्ट है, ठीक है, इन सबको मैं अलग-अलग कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल इसे मूव करना है, ठीक है, तो ये देखिए मूव हो गया, इसको मूव करना है, ये मूव हो गया, ठीक है, सिमिलरली इसको मूव करना है, ये मूव हो गया, ठीक है, तो ये डिफरेंस है सिंगल लाइन टेक्स्ट और मल्टी लाइन टेक्स्ट के अंदर। तो इट्स डिपेंड अपॉन you कि आपको किस तरह से यूज करना है, ठीक है। और सिंगल लाइन टेक्स्ट आपको जब यूज होता है, जब आपके डायरेक्शन वगैरह देना चाहते हैं तो इसमें बहुत ईजी हो जाता है। मैं ऑर्थो ऑफ करता हूँ और वापस इसके लिए शॉर्टकट जो है सिंगल लाइन के लिए टेक्स्ट है, आपको टेक्स्ट टाइप करना पड़ेगा, सिंगल लाइन एक्टिव हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मुझे इस डायरेक्शन में करना है, ठीक है, इस डायरेक्शन में, यहाँ से ये इस डायगोनल डायरेक्शन में, ठीक है। और मैं यहाँ पर टाइप करना चाहता हूँ वाइंडर, ठीक है, मैंने देखिए यहाँ टाइप करा, एंटर करा, तो ये तो सिंगल लाइन टेक्स्ट का ये बेनिफिट है, आप इसको किसी भी डायरेक्शन में डायरेक्टली स्टार्टिंग से ही आप इसको डायरेक्शन दे सकते हो, मल्टी लाइन टेक्स्ट में भी कवर सकते हैं, तो एक ऑप्शन आपके पास अवेलेबल हो जाता है। सिमिलरली हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन जो अनोटेशन में यूज होता है उसे हम बोलते हैं लैडर, ठीक है। लैडर जनरली जिसे हम एरोज बोलते हैं कि एरोज आपको यूज करना है और एरोज के साथ आपको टाइप करना है। तो यहाँ पर देखिए आपके पास हाँ, लैडर्स के मल्टीपल ऑप्शंस हैं, ठीक है, इनसे आप क्या कर सकते हो, लैडर्स को यूज कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं डायरेक्टली सबसे पहले लैडर यूज करता हूँ, एल ए एंटर करता हूँ, तो आपका ये लैडर, क्विक लैडर जिसे हम बोलते हैं, वो आपका आ जाएगा, ठीक है। ये आप डायरेक्ट लैडर पे भी यहाँ पर क्लिक करेंगे, ठीक है, तो ये जो है ये मल्टी मल्टी लैडर है, ठीक है, जिसको हम एम लैडर बोलते हैं, ठीक। और यहाँ पर जो अब आप एल ए इंटर करते हो तो ये क्विक लैडर करके ऑप्शन आता है, ठीक है। क्विक लैडर हमने एंटर करा और किसी भी जहाँ पर आपको किसी पर्टिकुलर पॉइंट को शो करना है, फॉर एग्जांपल मुझे यहाँ पर इस सेंटर को शो करना है, तो देखिए मैं यहाँ से लैडर को लेकर गया, ठीक है, और जिस जगह पर भी आपको इसको लेकर जाना है, ठीक है, तो यहाँ पर हमने इसको फॉर एग्जांपल मुझे यहाँ पर रखना है, ठीक है, और सेकंड लाइन आपको जहाँ पर सिलेक्ट करनी है, फॉर एग्जांपल मुझे सेकंड लाइन ये लेना है, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, इसकी टेक्स्ट की हाइट दूँगा, यानी जो ये टेक्स्ट मुझे जितनी हाइट चाहिए, देखिए आप इस डायरेक्शन में, जैसे आप इसको रीड कर पा रहे होंगे इस डायरेक्शन में, ठीक है। तो फॉर एग्जाम्पल टेक्स्ट की हाइट जो है मुझे इसमें फाइव रखना है, तो मैंने फाइव एंटर करा, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, यहाँ पर एम टेक्स्ट है ना, ठीक है, मल्टी लाइन टेक्स्ट को एंटर करना है, ठीक है। तो मैंने इसको यहाँ पर लिख दिया सेंटर, ठीक, और यहाँ पे मैं इसे एंटर करता हूँ, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इसने सेंटर को यहाँ पर ड्रॉ कर दिया है। तो ये ऑप्शन जो है आपके पास अवेलेबल है अगर आप क्विक लैडर यूज करते हैं, ठीक है। तो क्विक लैडर में होता क्या है, टेक्स्ट अलग है आपका, ये सारे ऑप्शन आपके अलग है, देखिए आपको दिखाई दे रहा होगा। तो इस तरीके से आप क्विक लैडर यूज कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जो अगर आप ऑप्शन देखेंगे तो ये कहलाता है एम लैडर, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं मल्टी लैडर ऑब्जेक्ट, ठीक है। मल्टी लैडर में होता क्या है कि आप एक साथ कई लैडर यूज कर रहे हैं, क्विक लैडर में सिंगल लैडर है, ठीक है। तो उसके लिए शॉर्टकट जो होता है एम, ठीक है, एम लैडर, ठीक है, यहाँ पर आप उसको एम लैडर से एक्टिव कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर जैसे देखिए नीचे आ रहा होगा एम लैडर ऑप्शन, मैंने सेलेक्ट करा, ठीक है।
और यहाँ से आप डायरेक्टली उसे क्या कर सकते हैं, ले भी सकते हैं। तो मैंने यहाँ से इसको ऑप्शन को लिया, फिर सिमिलरली मुझे यहाँ पर एक ऑप्शन लेना है, ठीक है, यहाँ मैंने इसे सेलेक्ट करा, ठीक है, और यहाँ मैं इसको टाइप कर देता हूँ जो भी मुझे यहाँ पर वैल्यू शो करना है, ठीक है। तो मुझे यहाँ पर इसको शो करना है आर्क, तो मैंने इसको लिखा आर्क, ठीक है, और यहाँ पर मैंने क्लिक करा। तो यहाँ पर देखिए जो इसकी प्रोफाइल सेट हुई होगी, ठीक है, बाय डिफॉल्ट जो प्रोफाइल होगी वो इस पर वर्क करेगी, ठीक है। और यहाँ जो हम इसे क्या कर सकते हैं, डायरेक्टली हम इसे साइज दे सकते हैं जो भी आपने साइज आपका दिया होगा, ठीक है। तो एम लेडर की सेटिंग हम ये यहाँ कहाँ से करेंगे वो मैं आपको बताना चाहूँगा कि हम इसकी सेटिंग्स कहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। तो हम आएंगे अनोटेशन बार में, ठीक है, अनोटेशन बार में, और नीचे ड्रॉप डाउन लिस्ट में देखिए ये आपको मल्टी लैडर स्टाइल जो है यहाँ पर विंडो है, ये आपके पास ओपन हो जाएगा, ठीक है। इसको हम क्लोज करते हैं तो यहाँ पर देखिए एक मल्टी लैडर, अ, स्टाइल मैनेजर जो है आपका ओपन हो गया है। हम इसको क्या करते हैं, मॉडिफाई कर लेते हैं। तो मॉडिफाई में हमारे पास क्या-क्या ऑप्शन है वो देख लेते हैं, ठीक है। लेडर स्ट्रक्चर है, कंटेंट है, यहाँ पर ये लेडर फॉर्मेट है, ठीक है। तो टाइप यहाँ पर कैसा है, स्ट्रेट है, ठीक है, यहाँ पर स्ट्रेट है। कलर आप इसको कोई देना चाहते हैं तो कलर हमने यहाँ पर सेट कर दिया, ठीक है। लाइन टाइप जो है आप इसको चेंज कर सकते हैं, लाइन का वेट जो है वो चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपको लाइन की थिकनेस देना है, आप इसमें जो एरो है उसका शेप भी चेंज कर सकते हैं कि आपको एरो कैसा रखना है, ठीक है। जैसा आपको एरो यूज करना है वैसा आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं इसको क्लोज्ड ब्लैंक कर देता हूँ, तो यहाँ पर देखिए ब्लैंक ऑप्शन आने लगा है। अब इसका साइज जो है आपको इसका साइज भी रखना है, तो फॉर एग्जांपल हम इसका साइज रखते हैं 3, ठीक है, क्लियर है ये चीज। और यहाँ पर जो ऑप्शन आपका आ रहा है लैडर ब्रेक, ब्रेक लाइन जो है यहाँ पर हम इसको बढ़ा लेते हैं। ब्रेक लाइन में आपको ऑप्शन बताऊंगा ब्रेक लाइन कहाँ यूज होता है, उसको हमने ओके करा और लैडर स्ट्रक्चर पे हम गए, ठीक है। मैक्सिमम लैडर पॉइंट यहाँ पर 2 है, 2 मीन्स कि ये जो पॉइंट होते हैं 1 2, ठीक है, ये वाले पॉइंट है। आप इसको भी कर सकते हो 2 से 3 4 आपको जितने चाहिए, ठीक है। अब स्केल जो है यहाँ पर 1 दिया गया है, आप इसको क्या कर सकते हैं, मैंने जैसे 5 करना है तो 5 कर सकते हैं आप, ठीक है। कंटेंट यहाँ पर हमने इसको क्या करा, ठीक है, और इसको आप 1 ही रखिए अगर आपको कोई चेंजेस नहीं करना है तो। हमने जैसे फॉर एग्जांपल इसे वापस 1 कर दिया, ठीक है, ये हमने स्केल 1 कर दिए। कंटेंट पे जाते हैं हम, यहाँ पर आप देखिए multi leader type M text करना है, ब्लॉक करना है, जो भी आप करना चाहें उसको कर सकते हैं यहाँ से सेटिंग। और यहाँ पर टेक्स्ट स्टाइल अनोटेटिव या स्टैंडर्ड जो भी मैंने आपको बताया था इससे पहले टेक्स्ट में कि वो जो आप टेक्स्ट में सेलेक्ट करेंगे वो यहाँ पर आ जाएंगे, तो यहाँ पर स्टैंडर्ड सेलेक्ट है, ठीक है। यहाँ पर हमने इसकी टेक्स्ट की हाइट चेंज कर दी, टेक्स्ट की हाइट हम यहाँ पर कर लेते हैं 5, ठीक है, और ये सारे ऑप्शन आपके पास अवेलेबल हैं, आप यहाँ से इसे सिलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, अगर फ्रेम टेक्स्ट आपको चाहिए, यानी ये टेक्स्ट जो है ये फ्रेम में चाहिए तो देखिए फ्रेम में आ जाएगा, अगर ये हटा देंगे। ठीक है, लेफ्ट जस्टिफाइड जो होता है वो आपका लेफ्ट साइड जो रहेगा, और यहाँ से हम इसे ओके करते हैं, क्लोज करेंगे तो यहाँ पर देखिए डायरेक्टली इसने क्या करा, सेटिंग्स को अप्लाई कर दिया है। ठीक है, तो आप डायरेक्टली आप क्या करेंगे, अगर ये लैडर ऑप्शन लेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए मैं दूसरा लैडर यहाँ पर बनाता हूँ, ठीक है, और इसको मैंने यहाँ पर टाइप कर दिया सेकंड। ठीक है, तो यहाँ देखिए डायरेक्टली अप्लाई हो गया है, इसमें कोई वेरिएशन चेंजेस वगैरह नहीं आए। ठीक है, तो इस तरीके से आप लैडर को यूज कर सकते हैं। ठीक है, अब इन लैडर्स को आपको अलाइन करना है या मल्टी लैडर आपको यूज करना है। ठीक है, तो मल्टी लैडर के केस में हम क्या करेंगे, हमको अलाइन करना है अगर इन्हें। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए आपका ऑप्शन होता है रिमूव लैडर अलाइन, तो अलाइन के लिए हमने इसको सिलेक्ट करा, इन दोनों को सिलेक्ट करा और यहाँ पर हमने इसे अलाइन का ऑप्शन रखा कि हमें अलाइन कैसे करना है। ठीक है, अलाइन टू, और यहाँ पर आपको देखिए नीचे ऑप्शन आ रहे हैं, ऑप्शन में आप ले सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर इनको अलाइन करना है हमें, तो यहाँ आप इसको क्या कर सकते हैं, अलाइन कर सकते हैं। जैसे आप किसी को सिलेक्ट करेंगे, ठीक है, जैसे फर्स्ट वाले को आपने सिलेक्ट करा तो आप इसको क्या कर सकते हैं, इसके रिस्पेक्ट में आप इसे अलाइन कर सकते हैं। ठीक, जैसे फॉर एग्जांपल आपको ये करना है या, ठीक है, तो मैं इसको क्या करता हूँ, ऑर्थो ऑन कर लेता हूँ, ये दोनों एक ही लाइन में हो जाएंगे। ठीक है, जैसे आप इसे ऑर्थो ऑन करेंगे, ठीक है, तो यहाँ देखिए ये दोनों एक ही लाइन में हो जाएंगे। ठीक, तो इस तरीके से आप दोनों को अलाइन भी कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आपको एक ही जगह पर दो आपको क्या चाहिए, लैडर चाहिए, जिसको हम बोलते हैं एम लैडर, तो यहाँ से आप इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, ये एड लैडर जिसका ऑप्शन आता है, ये हमने इसको सेलेक्ट करा। ठीक है, और यहाँ पर हमने देखिए एक और लैडर ऑन कर दिया, इसको हम ऑर्थो ऑफ कर देंगे और यहाँ पर हमें ये सेकंड लैडर सेलेक्ट करना, फॉर एग्जांपल ये सेलेक्ट करना है, तो हम यहाँ पर इसे कर सकते हैं। ठीक है, इसी तरीके से कोई और लैडर आपको एक ही जगह पर ऑन करना है, ठीक है, तो यहाँ देखिए एक लैडर आपका ऐड हो गया है। ठीक है, इसी तरीके से एक ऑप्शन है आपके पास एम लैडर। ठीक है, यहाँ पर एम लैडर एडिट करके ऑप्शन है, जब आप इन दोनों को एडिट करना चाहते हैं तो एडिट कर सकते हैं यहाँ पर आप। ठीक है, तो यहाँ से आप एक और ऐड करना चाहते हैं वो ऐड कर सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शन आपको लैडर्स के लिए अवेलेबल है। ठीक है, कलेक्ट के लिए ऑप्शन है यहाँ पर। ठीक है, क्लियर है ये चीज। ठीक है, तो यहाँ पर ये आपके पास मल्टीपल ऑप्शंस है, तो आप इसको क्या कर सकते हैं, यहाँ से यूज कर सकते हैं जैसा भी आपको यूज करना है लैडर्स को।
इसी तरीके से नेक्स्ट ऑप्शन जो है हमारे पास वो है टेबल, ठीक है। टेबल के अंदर आप क्या कर सकते हैं, जिस तरीके से आपको टेबल इंसर्ट करना हो आपकी ड्राइंग के अंदर, ठीक है, वो आप टेबल यहाँ से इंसर्ट कर सकते हैं, ठीक। कोई भी टेबल जो है आपको इंसर्ट करना है वो आप यहाँ से इसको देखिए, आपको साइज यहाँ पर ऑप्शन है, बाय डिफॉल्ट ये सारे ऑप्शन है, ठीक है। कॉलम हाइट मैं आपको यहाँ पर और जूम करके दिखा देता हूँ, इसमें यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पर ऑप्शन। तो देखिए टेबल स्टाइल भी आप मल्टीपल टेबल स्टाइल रख सकते हैं, ठीक है। एम्प्टी टेबल, ठीक है, एम्प्टी टेबल आप यूज कर सकते हैं, ये इसका प्रीव्यू आ रहा है, ठीक। नंबर ऑफ कॉलम से जो है आप चेंज कर सकते हैं। For example number of column मुझे जो है कितने चाहिए, नंबर ऑफ कॉलम मुझे टू चाहिए या थ्री चाहिए या फोर चाहिए, तो यहाँ पर फोर हमने थ्री सेलेक्ट करा, ठीक है। कॉलम विड्थ ऑलरेडी यहाँ पर सेट है, आप यहाँ से उसे चेंज कर सकते हो। कॉलम विड्थ जो है हमने इसको टेन कर दिया, ठीक है। डेटा रो जो है आपको वन है, यहाँ पर आप इसको सिलेक्ट कर दीजिए, ठीक है। डेटा रो जो है हमने यहाँ पर ले ली कितनी, डेटा रो हमने यहाँ पर फाइव कर लिए और रो हाइट हम यहाँ पर फाइव ले लेते हैं, ठीक है। आप अपनी यूनिट के अकॉर्डिंग इसे ले सकते हैं, ठीक है। अब जैसे देखिए फर्स्ट रो सेल स्टाइल क्या चाहिए आपको, अगर टाइटल लेना है तो टाइटल आप यहाँ पर लिख सकते हैं। सेकंड रो में आपका हेडर्स वगैरह, ठीक है, ये सारे ऑप्शन। और यहाँ से देन हम इसे क्या करेंगे, ओके करेंगे। तो देखिए जैसे हमने ओके करा तो यहाँ पर एक टेबल जो है आपके क्रॉस हेयर पे आ जाती है। अब जहाँ पर भी इस टेबल को आप रखेंगे, ठीक, वहाँ पर आपकी ये वैल्यूज आ जाएंगी। तो अब आपको क्या करना है, सिर्फ वैल्यूज को एंटर करना है, ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूँ, फॉर एग्जांपल ये आपकी आ रही है, ठीक है, ये टेबल है। अब आप इसको क्या कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ देखिए आपके ऑप्शन ये अवेलेबल है, आप इसको एडिट कर सकते हैं जहाँ पर जो भी आपको हेडिंग एंटर करना है, जैसे फॉर एग्जांपल पार्ट्स, ठीक है, पार्ट्स। तो इस तरीके से आप ऑप्शन देकर इसे और इनकी सेटिंग्स भी आप कर सकते हैं। यहाँ पर आप इसे डबल क्लिक करिए और ये जो टेक्स्ट एडिटर जो ऊपर ऑप्शन आपका पहले भी सेलेक्ट था, हमने इसको स्टैंडर्ड से हटाकर इसको हम इसको चेंज कर देते हैं, ठीक है। और यहाँ पर हम इसको वैल्यू दे देते हैं फाइव, ठीक है। ये आप होल ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करा, हमने इसको वैल्यूज दी फाइव, ठीक है। तो यहाँ देखिए इस तरीके से आप इसके साथ वर्क कर सकते हैं टेबल्स के साथ, जो भी आपको टेबल्स के साथ वर्क करना है। और नहीं तो सबसे इजी वे जो है आपके पास टेबल्स के साथ वर्क करने का कि आप टेबल्स के कैसे वर्क कर सकते हैं, तो आप कोई भी माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की फाइल को ओपन करिए, ठीक है। तो मैं कोई माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की फाइल जो है वो ओपन करके आपको बताता हूँ।
ठीक है, तो जैसे कोई ये माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की फाइल है तो यहाँ से हम सिर्फ सेल्स को सिलेक्ट करेंगे, जो भी आपको सेल्स चाहिए उनको सेलेक्ट करा, इसको हमने कंट्रोल सी करा और वापस हम अपने ऑप्शन जाते हैं किस पर, हमारी ड्राइंग के ऊपर हम वापस जाते हैं। तो फॉर एग्जांपल ये हमारी ड्राइंग है, इसको हमने ओपन करा और यहाँ डायरेक्टली हम इसे क्या करते हैं, पेस्ट करते हैं। ठीक है, तो जैसे ही आप कंट्रोल वी करेंगे तो आपके देखिए वापस क्रॉस हेयर पे टेबल आ चुकी है। देखिए मैंने यहाँ पर मुझे जहाँ पर मुझे इसे पोजीशन देना है, फॉर एग्जांपल मुझे इस जगह पोजीशन देना है, इस जगह पोजीशन दी, तो यहाँ देखिए टेबल आ गई है। ठीक है, आप इसे एडिट कर सकते हैं, आप इसे स्केल कर सकते हैं, जितना भी आपको स्केल करना है। तो एक ये ऑप्शन भी आपके पास अवेलेबल होता है। ठीक है, तो आप डायरेक्टली यहाँ से एक्सेल से जो है किसी भी टेबल को जो है, टेबल जो आपकी बनी हुई वहाँ से भी आप इसके कर सकते हैं, इंसर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए आपको ये टेबल जो है आपको शो हो रही है। तो ये सारे ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल है टेबल्स के लिए, टेक्स्ट के लिए और अनोटेशन के लिए। ठीक है, इनसे रिलेटेड और भी कुछ एक्स्ट्रा कमांड्स है जो हम एक्स्ट्रा आगे के पोर्शन जब वर्क करेंगे, ठीक है, उसमें हम देखेंगे। ठीक है, आज के लिए इतना ही। आपके कोई भी क्वेरीज हो, कोई भी आपके क्वेश्चंस हो या सजेशंस हो आपके, या आपको किसी पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर कोई वीडियो चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर डिस्कस करिएगा। Thank you, have a nice day, stay home, stay safe.